ये आपके 100 क्वेश्चंस हैं, किसके? राज्य व्यवस्था से संबंधित, यानी कि polity से संबंधित। और आप देखिए कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस मुझे लगे। हो सकता है कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस इससे आ जाए। आप देखते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन सिविल सर्विस में भी पूछ लेता है, यूपी PCS हो, mppsc हो, बिहार PCS हो, या फिर आप देखते हैं वनडे एग्जाम, यानी कि कोई एसआई हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, police हो गया, शिक्षक भर्ती हो गई, इनमें भी इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो इन्हें आप लोग एक बार देख जरूर लीजिएगा, ठीक है। और इसमें मैंने देखा है कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन शामिल किए गए हैं जो किसी ना किसी परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं या पूछे जाने की पूरी संभावना है। और मैं आप लोगों से कई बार बोल चुका हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कम से कम पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख जरूर लिया करिएगा। इससे क्या होता है कि एक अंदाजा हो जाता है कि किस टॉपिक से कितने अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से क्वेश्चंस दोहराए जा रहे हैं, किस टॉपिक पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप लोगों में लोगों सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे होंगे, तो आपने देखा होगा कि अक्सर आपके आर्टिकल, यानी कि जिसमें आप देखेंगे आपका जो मौलिक अधिकार हैं, मौलिक कर्तव्य हैं, इनसे आपके क्वेश्चंस आते रहते हैं। या फिर आपने इंडेक्स देखते रहते हैं, और भी टॉपिक हैं, या फिर महत्वपूर्ण जो संगठन है जैसे आपका चुनाव आयोग हो गया, वित्त आयोग हो गया, इनसे क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो चलिए हम इन क्वेश्चंस को देख लेते हैं, ठीक है। हो सकता है कि एक आध क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में भी आ जाए। भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? क्या पूछ रहा है? भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार यानी कि रिजेक्ट करने का अधिकार मिला था? तो ये आप देख सकते हैं उन्नीस सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौरासी का पिट इंडिया एक्ट, या फिर सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट, या फिर अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट। तो इसमें आपको याद रखना होगा सी ऑप्शन सही होगा, सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? उन्नीस सौ छियालीस का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों से गठित था, निम्नलिखित में से कौन सा इसका सदस्य नहीं था? तो आप देखेंगे लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस शामिल था, ए बी अलेक्जेंडर शामिल था, सर स्टेफर्ड क्रिप्स भी शामिल थे, लेकिन इसमें आप देखेंगे लॉर्ड एमरी शामिल नहीं थे। तो इसमें ऑप्शन क्या होगा? डी, ठीक है, नहीं पूछ रहा है ये, आप लोग याद रखिए। आप लोग क्वेश्चंस को बड़े अच्छे तरीके से पढ़ लिया करिएगा। आते हुए आते हुए भी आप देखते हैं कई बार क्वेश्चंस गलत कर बैठते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीयों को वर्ष 1947 में सार्वभौमिक सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो ये है आपकी माउंटबेटन योजना। इसमें क्या होगा? सी। अगला क्वेश्चन हमारा, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहां पर हुई थी, किस अधिवेशन में रखी गई थी? तो ये आप देखेंगे फैजपुर अधिवेशन, फैजपुर अधिवेशन, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत सर्व संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो इसमें आप देखेंगे 10 लाख व्यक्ति। ठीक है, क्या होगा? बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का आय पहले स्थायी अध्यक्ष चुना गया था? पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे वो आप लोग नीचे लिखिए, ठीक है। लेकिन 11 दिसंबर 1946 को स्थायी अध्यक्ष चुना गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, जो आगे चल के आप देखते हैं कि हमारे राष्ट्रपति बनते हैं। ठीक है, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो जवाहरलाल नेहरू ने, जो हमारे आगे चल के प्रधानमंत्री बनते हैं पहले और सबसे लंबे समय तक रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की भारतीय के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार में निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? स्वराज पार्टी ने। कब? 1924 की बात है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे कि संविधान पांडुलेखन समिति का निम्नलिखित में से कौन सा सदस्य नहीं था? तो इसमें मोहम्मद सदुल्ला था, के एम मुंशी भी थे, ए के अय्यर भी थे, लेकिन जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। तो इसमें क्या लगाओगे? डी ऑप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वो दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में हुआ था उद्देशिका में? इसमें आप देखेंगे कि समाजवादी और धर्म निरपेक्ष, इन दो दो शब्दों को शामिल किया गया था। और बयालीसवें संविधान संशोधन को आप लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में संशोधन किए गए थे संविधान में। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? अगर आपको संविधान के बारे में जानना है तो इस एक बार आप लोग उद्देशिका को जरूर पढ़ लेना, उसके अर्थ को जरूर निकालना, उसे समझने की कोशिश करना, पूरा संविधान मालूम चल जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? इसमें आपका कौन कौन सा है? सबसे पहले तो आपको यही मालूम होना चाहिए कि कौन कौन सा है। समाजवादी शामिल है, पंथ निरपेक्ष शामिल है, प्रभुत्व संपन्न भी शामिल है, लेकिन लोक कल्याण शामिल नहीं है। ठीक है, डी ऑप्शन होगा। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान किसके संविधान से ली गई है? तो आपको याद होना चाहिए ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, सातवीं अनुसूची की बात कर रहे हैं, जिसमें आप देखते हैं संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची पर आपकी केंद्र सरकार कानून बनाती है, राज्य सूची पर राज्य सरकारें कानून बनाती है, समवर्ती सूची पर राज्य सरकारें और केंद्र सरकार दोनों बना सकती है। लेकिन अगर दोनों में मतभेद है तो केंद्र सरकार का कानून महत्वपूर्ण यानी कि प्रभावशाली हो जाता है। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो प्रस्तावना में। ठीक है, अब तक भारत के संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? एक बार। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को निम्न में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए वायदा नहीं करते हैं? तो सामाजिक न्याय की बात करता है, राजनीतिक न्याय की बात करता है, विचार की स्वतंत्रता की बात करता है, लेकिन पूजा की समानता की बात नहीं करता है। ठीक है, डी होगा इसमें। मौलिक अधिकारों की बात की जा रही है, संविधान के भाग तीन में आप लोगों को दिया गया है, आप समझ रहे हैं। और जिनके आपका हनन होता है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल बत्तीस के तहत, आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं, आपके अधिकारों की रक्षा करेंगे ये दोनों न्यायालय। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन कौन सा शब्द जोड़ा गया था? लोकतांत्रिक न्याय, समाजवाद, राजनीतिक। तो समाजवाद। ठीक है, अगला है, विश्व का सबसे बड़ा लिखित और सर्वाधिक व्यापक संविधान कौन सा है? भारत का। और याद रखिए सबसे पहला लिखित संविधान अमेरिका का था। ठीक है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में निम्नलिखित से कौन सा सर्वोच्च है? तो संविधान। संविधान से बढ़कर कुछ नहीं है। आप देखते हैं कि हमारे देश में विभिन्न जातियां हैं, विभिन्न समुदाय हैं, धर्म हैं, फिर भी हम लोग एक होकर रहते हैं।
क्यों? क्योंकि हम सभी संविधान को मानते हैं। हमारी भली आप समझिए कि प्रधानमंत्री को मानते हो या ना, लेकिन आपको संविधान पर भरोसा जरूर होता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? ए ऑस्ट्रेलिया। किससे? ऑस्ट्रेलिया। भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त है? आयरलैंड। किससे? आयरलैंड से। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये आप देखेंगे आयरलैंड। ठीक है, आयरलैंड। आप देखते हैं राज्यसभा में मनोनीत करते हैं ना राष्ट्रपति साहब, उसी की बात कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व किस देश के संविधान के आधार पर निर्मित किए गए हैं? तो ये आपको देखना होगा आयरलैंड। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए हैं? किस देश के संविधान से? संयुक्त राज्य अमेरिका के। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्याख्या व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? संयुक्त राज्य अमेरिका। संविधान के किस भाग में तीनों सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? तो भाग नौ में। किसमें? भाग नौ में। भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण किस संविधान के किस भाग में दिया गया है? भाग का में, इक्यावन, अनुच्छेद इक्यावन का में। एक कब जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है, संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों की आवंटन की सूची की बात की गई है? तो ये आपका चतुर्थ अनुसूची। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में है? दसवीं अनुसूची में। किसमें? दसवीं अनुसूची। अगला है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो आर्टिकल संतावन, अनुच्छेद संतावन। यानी कि आप कह सकते हैं कि हमारे यहाँ एक व्यक्ति राष्ट्रपति कई बार बन सकता है। ठीक है, संविधान की छठी अनुसूची में ऐसे मैं इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? तो ये मणिपुर में नहीं होती है, असम, मेघालय, त्रिपुरा में होती है। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, bharatiya sanvidhan के की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशिष्ट उपबंध हैं? तो इसमें आप देखेंगे पांचवी अनुसूची में। किसमें? पांचवी अनुसूची में। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि bharatiya sanvidhan का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों द्वारा को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है? ये आर्टिकल अनुच्छेद 40 है। ये क्वेश्चन कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाया जा सकता है? तो आर्टिकल 317 है। ठीक है, 500 से अधिक रजवाड़ों देसी रियासतों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। आप जानते हैं कि पहले हमारे गृह मंत्री थे, पहले आप देखिए कि उप मुख्यमंत्री, उप माफ करिए उप प्रधानमंत्री थे, और इन्हीं इन्हों ही आप देखते हैं कि हमारे यहाँ विभिन्न रियासतें थी जिनकी ख्वाहिश थी कि हम अलग देश बनाएं, लेकिन आपने देखा है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इन सबको एक किया। ठीक है, संविधान, bharatiya sanvidhan के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद दो सौ उनचास। राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिशों के अनुसार भारतीय राज्यों का व्यापक पुनर्गठन कब पूरा किया गया था? तो 1956 में। आपने देखा होगा 1956 में कई राज्यों का गठन हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ। bharatiya sanvidhan निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो आप सभी जानते हैं कि एकल नागरिकता। आप निवासी हो सकते हैं मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश के, लेकिन आपको नागरिकता भारतीय ही है। ऐसा नहीं कि उत्तर प्रदेश के आप नागरिक बन जाएं, निवासी कहलाएंगे। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो यह है संसद। ठीक है, मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार निम्न को प्रदान किया गया है, सर्वोच्च न्यायालय को। अगला क्वेश्चन है, bharatiya sanvidhan के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? न्यायपालिका। यानी कि आपके मूल अधिकारों का हनन होता है, कोई आपके मूल अधिकारों से छेड़छाड़ करता है तो आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जा सकते हैं, न्यायपालिका आपके अधिकारों की रक्षा करेगा। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता की बात करता है?
मीडिया की स्वतंत्रता की कौन सा अनुच्छेद करता है? यह है आपका अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 19। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार bharatiya sanvidhan के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत परिवर्तित किए जा सकते हैं? मौलिक अधिकार, यानी कि कहने का मतलब है कि मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आर्टिकल 32 के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न, निम्नोक्त समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए किया जाता है? तो यह है अधिकार प्रेक्षा, अधिकार प्रेक्षा। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, bharatiya sanvidhan के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? तो विधिक यानी कि कानून अधिकार है, क्योंकि आप जानते हैं कि 44वें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों में शामिल था, हटा दिया गया था। पहले 7 मौलिक अधिकार हुआ करते थे, अब 6 बचे हुए हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, bharatiya sanvidhan का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार का निषेध यानी कि रोकने की बात करता है? आर्टिकल 17, आर्टिकल 17, कौन सा आर्टिकल? 17। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, भारत में उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित मामलों में से किसमें माना था कि मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता है? तो ये था गोलकनाथ का मामला। ठीक है, डी ऑप्शन। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की युक्तियुक्त प्रतिबंधों को आरोपित करने की शक्ति किसके पास है? तो ये आप देखेंगे संसद के पास। ठीक है, नीति, अगला क्वेश्चन है, नीति निर्देशक तत्वों को कार्यान्वित करने के लिए क्या मूल अधिकारों का हनन हो सकता है? कुछ का हो सकता है। ठीक है, संविधान का कौन सा अंश भारत के नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करने की संकेत देता है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? तो 14। और आप जानते हैं कि मौलिक अधिकार बना दिया गया है, आर्टिकल 21 का में जोड़ दिया गया है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से है? तो आर्टिकल इक्यावन का, अनुच्छेद इक्यावन का। नागरिकों के मूलभूत कर्तव्यों की सिफारिश किस समिति ने की थी? ये थी स्वर्ण सिंह। ठीक है, bharatiya sanvidhan में मौलिक कर्तव्यों की सूची निम्नलिखित में से किस भाग के रूप में जोड़ी गई? तो ये है आपकी चार। ठीक है, भारत के प्रत्येक नागरिक को कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। उपयुक्त कथन bharatiya sanvidhan के किस अनुच्छेद में संदर्भित है? तो ये आप देखेंगे अनुच्छेद 21 में। सॉरी, माफ करिएगा, ये आपको मौलिक कर्तव्यों की बात कर रहे हैं, इक्यावन ए में शामिल होगा। ठीक है, कि मतलब पर्यावरण का सुधार और संरक्षण की बात की जाती है। bharatiya sanvidhan के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं? तो ये आप इक्यावन का में, भाग चार का में। संसद के दो क्रमिक अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समयांतराल की अनुमति है? छह माह की। ठीक है, यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा लोकसभा के बीच गतिरोध होता है तो उसका समाधान कौन करेगा? तो याद रखिए, संसद का संयुक्त सत्र बुलाया जाता है, इसे बुलाता है राष्ट्रपति, लेकिन इसकी अध्यक्षता करता है लोकसभा अध्यक्ष। ठीक है, तो याद रखिएगा, बुलाता कौन है? राष्ट्रपति, और अध्यक्षता कौन करता है? राज्यपाल। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होनी चाहिए? तो ये आपकी दो बार। ठीक है, और राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां किसमें निहित हैं? तो राष्ट्रपति में। लेकिन आप देखते होंगे कि राष्ट्रपति कोई भी फैसला नहीं ले पाता है, मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर ही एक तरह से राष्ट्रपति काम करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो उच्चतम न्यायालय का। अगर कोई विवाद आता है तो उच्चतम न्यायालय ही इसका समाधान निकालता है। भारत में किसके चुनाव में अनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? किसके चुनाव में? तो ये आपको देखने को मिलेगा उपराष्ट्रपति। किसके? उपराष्ट्रपति साहब के, माफ करिए राष्ट्रपति, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन सा पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? तो भारत का न्यायाधीश। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, जब राष्ट्रपति मृत्यु या त्यागपत्र या पद से हट जाता है, अन्य कारणों से अपने कर्तव्यों को नहीं निभा सकता, तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में काम करता है? तो ये आप देखेंगे कि छह महीने तक, ठीक है, और छह महीने के अंदर आप देखते हैं कि चुनाव करवा लिया जाता है। लेकिन आप देखेंगे अमेरिका में उल्टा है। अमेरिका में आप देखेंगे कि राष्ट्रपति की अगर डेथ हो जाती, किसी भी कारण से हट जाता है, तो पूरे जो कार्यकाल बचता है उस पर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति काम करता है, ठीक है। भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल द्वारा कार्यकाल पूरा करने से पूर्व ही हो गई थी, यानी कि उनके कार्यकाल के दौरान ही हो गई थी, तो डॉक्टर डॉक्टर जाकिर हुसैन, ठीक है। फिर आप देखेंगे राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है, तो ये आप देखेंगे चौदह, यानी कि बारह आप देखेंगे राज्यसभा और दो आपकी एंग्लो इंडियन लोकसभा में। देखिए लोकसभा में हटाने की बात हो चुकी है, एंग्लो इंडियन का जब देखने को नहीं मिलेगा तो हटाने की बात की जा रही है, तो राज्यसभा में बारह देखने को मिलेंगे। अगला है क्वेश्चन, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? तो ये आपको देखेंगे राष्ट्रपति साहब। कौन? राष्ट्रपति साहब। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, युद्ध अथवा भारत पर आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर सकता है? तो आपके राष्ट्रपति साहब, ठीक है। अगला पूछ रहा है, राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश के संसद के सत्र होने शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना चाहिए? तो ये छह सप्ताह, ठीक है। आप जानते हैं आर्टिकल 123 यानी कि आर्टिकल 123, इसमें आपको राष्ट्रपति के पास के पास शक्ति है कि वो कोई अध्यादेश ला सकते हैं, और इस अध्यादेश में वही शक्ति होगी जो एक कानून में होती है, ठीक है। आगे चल के इसे दोनों सदनों से पास करवाना होता है। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति को कौन सा अधिकार है? ये आपका विधायी अधिकार। श्रीमती प्रतिभा पाटिल, जो आप देखते हैं कि भारतीय पहली महिला राष्ट्रपति थी, तो भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में इनका क्रम कौन सा था? बारहवां, और एकमात्र महिलाएँ जो अभी तक राष्ट्रपति बनी हुई है। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसके पास है? क्या है? निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसके पास है?
ये आपको देखने को मिलेगा राष्ट्रपति साहब के पास। किसके? राष्ट्रपति साहब के पास। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने की न्यूनतम आयु क्या होती है? 35 वर्ष, यानी कि 35 साल के आप हो चुके हैं तो राष्ट्रपति बनने की उम्र हो चुकी है। भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो ये बारह, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? तो विधान परिषद नहीं लेता है। राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, एक नाम आप लोगों को याद रखना है, निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं, ठीक है। भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को कौन तय करता है? तो सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। अगर कोई विवाद होता है तो इसका समाधान सर्वोच्च न्यायालय ही करेगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का संकल्प निम्नलिखित में से कहां प्रस्तावित किया जा सकता है? तो याद रखिए, उपराष्ट्रपति की बात की जा रही है केवल राज्यसभा में, ठीक है। और राष्ट्रपति की अगर बात होती तो राज्यसभा लोकसभा दोनों में किसी में से भी रखा जा सकता है, लेकिन उपराष्ट्रपति की बात हो रही तो राज्यसभा केवल, ठीक है। और एक बात और आपको बता दूं कि राज्य सभापति, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति। और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। किसने दो पूर्ण अवधियों के लिए भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला था? तो ये थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। अगला है, अपनी पदावधि समाप्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे है? तो संसद को। राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? ये बारह बात कर चुका हूं पीछे भी। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में से किस संघ शासित क्षेत्र का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व है? तो दिल्ली, पुडुचेरी, ठीक है। और आप देखेंगे आप लोग कि आपका जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा होगी तो जम्मू कश्मीर का भी होगा, ठीक है, क्योंकि आपने देखा है कि 370 वहां से हटा दी गई है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता असदस्य द्वारा की जाती है? राज्यसभा की। यानी कि आप देखते होंगे कि लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा सदस्य ही बनता है, लेकिन सभापति, उपराष्ट्रपति सभापति होता है जो राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, कि लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है, यदि उच्च सदन उस पर किसी समय किसी समय सीमा में कार्य संपादन ना कर सके तो। यह है चौदह दिन का। देखिए, धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा के पास ज़्यादा कुछ शक्तियां होती नहीं है, ठीक है। अगला है, धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? ये चौदह दिन का। लोकसभा द्वारा विचारार्थ भेजे गए वित्त विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने समय तक रोक के रख सकता है? चौदह दिन तक। निम्नलिखित में से कौन सा सदन सदन का सदस्य हुए बिना इसके अध्यक्ष के रूप में काम करता है? भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा में करता है, ये बता ही चुका हूं आप लोगों को, क्या कर चुका हूं, बता चुका हूं। राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय में कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत करता था? दो। लोकसभा के निर्वाचित क्षेत्रों का सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस सन में हुई थी? तो उन्नीस सौ बहत्तर में। कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? सातवां और इक्कीसवां, ठीक है। किस राज्य को लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश में। आप जानते हैं कि अस्सी सीटें आपको लोकसभा में देखने को मिलेंगी और इकतीस सीटें आपको राज्यसभा में देखने को मिलेंगी उत्तर प्रदेश से। और ऐसा माना जाता है कि दिल्ली की सत्ता की जो भी है उसकी रास्ता जो आपका उत्तर प्रदेश से ही जाता है। अगर किसी ने उत्तर प्रदेश जीत लिया तो आधी सफलता उसने पा ली सरकार बनाने में। वर्तमान में किस राज्य में का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? ये महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। जहां तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे तथा तीसरे दर्जे पर हैं? इसमें आपको महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश देखने को, अब आंध्र प्रदेश दो भागों में बांट गया है, ठीक है, तो महाराष्ट्र देखने को मिलेगा। उसके बाद आप देखेंगे अगला क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधित्व की बात करता है? तो यह है मध्य प्रदेश, छह सीटों की बात करता है, ठीक है। टोटल मध्य प्रदेश में उनतीस सीटें आपको देखने को मिलेगी। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल निर्वाचन क्षेत्र लद्दाख था ये, ठीक है। अब देखिए नई जनगणना होती है उसके हिसाब से क्या होता है, अभी कुछ ज़्यादा आंकड़े आए हुए नहीं है इसके बारे में। लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? पाँच सौ तैंतालीस। निम्नलिखित लोकसभाओं में से किससे ने पाँच वर्षों से अधिक की अवधि तक कार्य किया? पांचवी ने, ठीक है। भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? ये पच्चीस वर्ष। आप सभी लोग जानते होंगे लोकसभा के जरिए भी आप लोग प्रधानमंत्री या आप देखेंगे मंत्री बन सकते हैं, और राज्यसभा के जरिए भी। और राज्यसभा से अगर आप जाते हैं तो आप तीस साल राज्यसभा सदस्य बनने के लिए आयु होती है, और वो अगर आप लोग लोकसभा के जरिए जाते हैं तो पच्चीस साल, ठीक है। और एक बात और बताऊं आपको, दोनों सदनों का सदस्य हुए बिना भी आप लोग मंत्री या प्रधानमंत्री बन सकते हैं, लेकिन छः महीने के अंदर आप लोगों को सदस्य होना अनिवार्य होगा। ठीक है, तो आप भी कोशिश कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, किस प्रधानमंत्री ने एक बार पद से हटने के पश्चात दोबारा पद संभाला था? तो इंदिरा गांधी जी। ठीक है, आपने देखा है कि जब उन्होंने राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया उसके बाद चुनाव हार गई थी, फिर आती हैं आगे। संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास है? प्रधानमंत्री के। कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना केंद्र में कितने अवधि तक मंत्री या प्रधानमंत्री रह सकता है? छह महीने तक। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस जिनके आंसर भी बता दिए हैं, इन्हें देख लेना आप लोग, ठीक है।